भारत और पाकिस्तान के सालों पुराने खठास बरे रिष्टों से भला कौन वाकिफ नहीं है वहीं भारत और इरान की दोस्ती के चर्चे भी दुनिया में होते आए हैं चावार बंदरगा के संचालन के लिए भारत और इरान के बीच 13 मई को ही एक समझोता हुआ था ये समझोता कितना महतुपूर्ण है इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि अमेरिकी नाराजगी को दरकिनार कर भारत इस समझोते पर आगे बढ़ा यही नहीं इरान के राशपती इब्राहिम राइसी की हेलिकॉप्टर हादसे में मौत के बाद उनके अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए खुद भारत के उपर राशपती जगदीब धनकर इरान गए थे लेकिन राइसी के जाते ही इरान के तेवर बदल गए हैं इरान अब भारत के दुश्मन पाकिस्तान की खुशियों में शरीक हो रहा है पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को परमानू बम का परिक्षन करके दुनिया को हैरान कर दिया था पाकिस्तान ने भारत के परमानों परिक्षन करने के जवाब में ये परिक्षन किया था पाकिस्तान इसे यौमे तकबीर नाम से मनाता है इस बार तो पाकिस्तान की शहबाज सरकार ने आज के दिन सारजनिक रूप से छुट्टी कर दी पाकिस्तान के यौमे तक्बीर पर पडोसी इरान ने बधाई दी है बता दे कि पाकिस्तान पहला मुस्लिम देश है जिसने परमानू बम बनाने में सफलता हासिल की है पाकिस्तानी नेता दावा कर रहे हैं कि उनका देश परमानू हत्यारों का विकास जारी रखेगा वहीं इरान की ये बधाई तबाई है जब संयुक्त राश की संस्था आईएई ने चितावनी दी है कि इरान परमाणू बम बनाने लायक यूरेनियम को बढ़ावा दे रहा है IAE का कहना है कि इरान ने अपने समवर्धित यूरेनियम भंडार को हथियार बनाने के स्तर के करीब तक बढ़ा लिया है सहीवत राश के परमाणू निगरानी निकाय ने एक गोपनिय रिपोर्ट में ये जानकारी दी है रिपोर्ट में कहा गया कि अब इरान के पास 60% की शुधता का 142.1 किलोग्राम समवर्धित यूरेनियम है जिसमें फरवरी की पिछली रिपोर्ट के बाद से 20.6 किलोग्राम की प्रद्धी हुई है बता दें कि 60% शुधता का समवर्धित यूरेनियम 90% के हथियार बनाने के स्तर से बस एक कदम दूर है वहीं इरान बार बार ये दावा करता है कि वो परमानू बम नहीं बना रहा है लेकिन इरान के इरादों पर अमेरिका समेर तमाम पश्च्वी देशों को भरोसा नहीं है